हेलो बच्चों, कैसे हो? आपका स्वागत है Tripan study centre में। आज जो हम करने जा रहे हैं क्लास इलेवन हिस्ट्री, जो है on empire across the three continent chapter. यानी देखा जाए तो हम यहाँ कक्षा ग्यारहवीं का इतिहास करेंगे, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य। ये काफ़ी महत्वपूर्ण है और इसमें सिर्फ बारह क्वेश्चन होंगे जो हिंदी इंग्लिश दोनों ही माध्यम में आपको समझाया जाएगा और ये एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण रहेगा। इसमें हम हर एक बात पे, हर एक टॉपिक के महत्व के विषय में विस्तार पूर्वक चर्चा करेंगे और हर चीज़ का एनालाइज करेंगे। लेकिन आपको पता है, क्वेश्चन स्टार्ट करने से पहले एक बात जो मैं हमेशा कहता हूँ, जिसको आपको सोचना भी चाहिए, विचार भी करना चाहिए, इवन अमल भी करना चाहिए, वो ये है
कि जब भी वीडियो देखिए पूरा देखिए, क्योंकि अधूरा जानकारी सदैव खतरनाक होता है। साथ में एक इंपॉर्टेंट बात ये भी रहता है, अगर आप पहली बार वीडियो देख रहे हो तो लाइक शेयर सब्सक्राइब करना मत भूलना, क्योंकि दोस्तों लाइक कीजिएगा तो बनाने वाले का मनोबल बढ़ता है, सब्सक्राइब कीजिएगा तो इससे ये होता है कि जब भी मैं कोई वीडियो डालूंगा उसका नोटिफिकेशन आपको समय रहते मिल जाएगा। और देखिए शेयर का मतलब ये होता है कि आपके थ्रू ना जाने किन बच्चों को हेल्प मिल जाए, ये आप भी नहीं जानोगे, इसलिए जो है आप शेयर ज़रूर करो, ठीक है। व्हाट्सएप स्टेटस पे भी लगाओ। दोस्तों Tripan study centre जो कई मानने में बहुत से बच्चों के लिए हेल्पफुल है, चाहे वो एट्थ क्लास हो, नाइन्थ टेंथ इलेवन ट्वेल्थ हो, चाहे वो एन आई एस बोर्ड के बच्चे हों, ठीक है, चाहे बी ए एम ए के बच्चे हो, सभी क्लासों के लिए कुछ ना कुछ जो है Tripan study centre में उपलब्ध है। तो इसलिए आपके लिए ज़रूरी है कि आप सब्सक्राइब करके इसको चैनल को जो है सेव कर लो, नहीं तो बाद में अगर रिसर्च करोगे तो शायद आपको ये चैनल प्राप्त ना हो। तो इसलिए सोचना नहीं, विचार नहीं करना है, सब्सक्राइब करके जो है अपने पास सेव करना है। दोस्तों ये तो बात था आपके लिए, लेकिन आप देखते हैं हमारा आज टॉपिक क्या है।
According to the chapter on the empire across the three continents, there is a most important chapter here. And the next question arrive here is important here. What was the status of women in the Roman Empire? You know that this is the most important question here for the exam view. What was the status of women in the Roman Empire? You know that the women in the Roman Empire enjoyed a considerable legal right in the owning and the managing of property. The first point is important, women in the Roman Empire enjoy the considerable legal right. There is a managing property.
And there were married off in the later 10 teens or earlier 20s. You know that is the most important here. And they were married off in the later or teens or the earlier 20s. This is most important as here. And the arranged marriage was the general norm, and women were often subject to the dominations by their husband. There are this time there is a marriage here arranged was generally norms, and women there is the domination by there is a husband. You know that is important here. And that typically from a marriage was where to the wife did not be transferred to her husband authorities, but the return were fully right in her natal, natal family. You understand what I say here? The typically from a marriage was where the wife did not transfer to her husband's authority. You know that the wife did not transfer her husband authority, but retain her fully right in her natal family. Under law, a married couple was not one of financial entity, but two and the wife enjoyed the complete legal independence. The under law marriage couple was not one of financial entity, but two and the wife enjoy the complete legal independence. And divorce was easy to get. The divorce was easy to get for here. This is the most important here. यहाँ पर तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य के अंतर्गत, जो काफ़ी महत्वपूर्ण चैप्टर है, तीन महाद्वीपों में फैला हुआ साम्राज्य, इसके अंतर्गत अगला क्वेश्चन जो आया है एग्जाम व्यू से काफ़ी महत्वपूर्ण है, क्योंकि आपको पता है कि कोई भी चैप्टर होता है, कोई भी समय काल होता है, कोई भी पीरियड होता है, उसमें जो है हर एक बात काफ़ी महत्वपूर्ण रहता है, चाहे वो राजनीतिक हो, सामाजिक हो, आर्थिक हो, चाहे स्त्रियों की दशा हो, शिक्षा हो, उसका पतन हो। इससे अधिक क्वेश्चन कोई बना ही नहीं सकता और इससे अधिक कोई क्वेश्चन पूछ ही नहीं सकता। तो इसीलिए Tripan study centre ने आप लोगों के लिए वो सारे क्वेश्चन हर एक चैप्टर में लाता है जो महत्वपूर्ण है। और Tripan study centre का विश्वास है कि एग्जामिनर जो है, एग्जामिनर जितना मर्जी चाहे कर ले, इससे अधिक कोई क्वेश्चन वो घुमा फिरा सकता ही नहीं है। जितना मर्जी घुमा फिरा ले, जितना मर्जी अपनी पैतरा लगा ले, लेकिन आंसर इसका यही रहेगा। तो आपको क्वेश्चन भी समझना है और आंसर को भी समझना है। क्वेश्चन अगर नहीं समझिएगा तो आंसर का कोई मतलब ही नहीं है, क्योंकि मैं जानता हूँ ये बात कि बच्चे जो हैं आंसर तो याद कर लेते हैं बट क्वेश्चन उनके दिमाग में नहीं रहता है, और इसके कारण क्या होता है, आता हुआ क्वेश्चन भी वो कर नहीं सकती। इसलिए क्वेश्चन को, गहराइयों को, क्वेश्चन की जो है अथातों को समझिए और उसको जो है एनालाइज कीजिए। यही सबसे महत्वपूर्ण इंटेलिजेंट बच्चे की निशानी होता है, क्वेश्चनों को वो समझते हैं, आंसर तो उनको पता ही होता है। तो यहाँ पर हमारे समक्ष जो आया है रोमन साम्राज्य महिलाओं की स्थिति के बारे में, तो ये भी कहते हैं इस चैप्टर का महत्वपूर्ण क्वेश्चन है कि रोमन साम्राज्य में महिलाओं की संपत्ति के स्वामित्व और प्रबंधन में काफ़ी कानून अधिकार प्राप्त थे। यानी इस समय देखा जाए तो महिलाओं को संपत्ति के स्वामित्व और प्रबंधन में काफ़ी जो है अधिकार दी गई थी, यानी महिलाओं का पुण्य अधिकार था जो है इनके प्रबंधन और स्वामित्व में। उनकी शादी किशोर अवस्था के अंत या बीस के दशक शुरुआत में कर दी गई थी। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण समय काल था, बीस के दशक यानी बीस साल के उम्र में, और कहते हैं अठारह साल के बीच में, बीस अठारह के बीच में इनकी शादी होती तो ठीक ठाक है, हम गलत नहीं कह सकते, ये मैरिज की अवस्था सही है। क्योंकि हमने कई जगह जो है बाल विवाह देखा है तो इसको हम बाल विवाह नहीं कह सकते हैं, क्योंकि ये किशोर अवस्था में चले जाते हैं और बीस के आसपास मैरिज करना यानी इनकी स्थिति को सही दर्शाता है। व्यवस्थित विवाह सामान्य आदर्श तथा महिलाएँ अक्सर अपने पतियों के प्रभुता के अधीन होती थी। जैसे आज के आधुनिक युग में भी आपको ये देखने को मिलता है कि यहाँ पर जो है पति जो है पत्नियों पर जो है प्रभाव डालती है, यानी विवाह के बाद जो है महिलाएँ जो है अक्सर जो है पतियों की प्रभुता के अधीन ही रहती है, उसी के कार्य प्रणाली में जो है आगे बढ़ती है। विवाह का विशेष रूप वह था जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी। ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है रोमन साम्राज्य के अंतर्गत कि विवाह का विशेष रूप था जहाँ पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी, बल्कि अपने पैतृक परिवार में अपना पूरा अधिकार बरकरार रखती थी। समझ में आया पॉइंट क्या कहना चाहता है? इसमें साफ करता है, देखिए जैसे कि किसी लड़की का शादी हुआ किसी लड़के के साथ, तो वहाँ पर लड़की जो है लड़के के सारे संपत्ति का अधिकारी हो जाता है, उसकी पत्नी हो जाता था, सारा अधिकार उसके अंडर रहता है। यही बात होती है आज के आधुनिक युग में कि किसी लड़की की शादी होता है तो पति के जितने भी कुछ होता है सब पत्नी को भी प्राप्त हो जाता है। लेकिन इस समय ऐसा नहीं था। यहाँ पर पत्नी अपने पति के अधिकारों में स्थानांतरित नहीं होती थी, उसके संपत्ति धन दौलत में नहीं होती थी। औरत जो थी अपने पिता के परिवार के जो जितने भी धन संपत्ति थी उसमें अधिकार बरकरार था। यानी यहाँ पर पति के अधिकारों में बरकरार नहीं थे, अपने पिता के अधिकारों में बरकरार थे। तो आप समझ गए होंगे कि यहाँ पर पति के संपत्ति में पत्नी का कोई अधिकार नहीं होता था। उसके जो पत्नी थी उसके पिता यानी उसके पापा के जो संपत्ति थी यानी मायके में जो संपत्ति थी उस पर अधिकार था। तो ये बात काफ़ी क्लैरिटी करती है।
कानून के तहत एक विवाह जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं बल्कि दो वित्तीय संस्था थी और पत्नी को पुण्य कानूनी स्वतंत्रता प्राप्त था। तो इसका मतलब आप समझ गए होंगे कि देखिए पति पत्नी कमाते हैं एक था, यानी पत्नी पे अधिकार पति का पूरा होता था पैसे का और पति के पैसों पर पत्नी का पूरा अधिकार था। लेकिन ऐसा इस सिस्टम में नहीं देखने को मिला है। यहाँ पर पति अपने जो है पत्नी को दे सकता था पैसे, सब कुछ जो है दे सकता था, लेकिन ये नहीं था कि पत्नी से वो ज़बरदस्ती जो है पैसों का अपने छीन ले और ले ले। यानी यहाँ पर दो वित्तीय संस्थाएँ बनाई गई थी। यानी ये बात करता है कि एक विवाहित जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं थी, यानी दोनों का पैसा एक नहीं था। पत्नी अपनी मनमर्जी से स्वतंत्र थी कि कुछ भी कार्य वो कर सकती थी, कोई भी अपना पैसे का इस्तेमाल कर सकती थी, इसमें कोई तरह का बंधन नहीं दिखाई गई है। तो यही बात कहा गया कि एक विवाहित जोड़ा एक वित्तीय इकाई नहीं बल्कि दो वित्तीय संस्थाएँ थी और इसमें पत्नी को पुण्य कानून स्वतंत्रता प्राप्त थी। कहते हैं अगर अगली पॉइंट की बात करें तो ये काफ़ी और महत्वपूर्ण रह जाता है और बन जाता है कि इस समय तलाक लेना आसान था। तो ये इस समय के जो है काफ़ी महत्वपूर्ण बात की तरफ उजागर करता है कि तलाक लेना उस समय बहुत आसान था। दोस्तों ये बात काफ़ी महत्वपूर्ण रखता है कि अगर औरतों को सारी सुविधाएं दी जाए तो वो भी जो है समाज में अपना जो है लोहा मनवाने के लिए तैयार हो सकती है। लेकिन हम जानते हैं कि समाज में महिलाओं को जो है वो दर्जा नहीं दिया जाता है जो उनको प्राप्त होना चाहिए। हर क्षेत्र में महिलाओं के साथ उत्पीड़न किया जाता है, महिलाओं को गलत नज़रियों से देखा जाता है, जो हमारे देश को जो है आए दिन खोखला करता ही चला जा रहा है। क्योंकि देखिए कहते हैं जब तक स्त्री पुरुष एक समान नहीं होंगे, दोनों का सम्मान एक जैसा नहीं होगा, तब तक जो है भारत अपने आप को जो है कहते हैं भारत नहीं कह सकता है। क्योंकि जनरल सी बात है, हम भारत इसलिए हैं, भारतवासी इसलिए हैं क्योंकि हम पत्थरों को भी पूजते हैं, हम स्त्रियों को भी सम्मान उतने ही करते हैं और ये महत्वपूर्ण है। कहते हैं स्त्रियों के बिना कोई भी यहाँ पर पुण्य वाले कार्य नहीं करना संभव माना जाता है, तो औरतों को हम उतने ही सम्मान दिए हैं। तो जनरल सी बात है, जो हम आज धार्मिक रूप में औरतों को सम्मान दे रहे हैं, उसी प्रकार हमें निजी जीवन में भी औरतों को इसी प्रकार का जो है सम्मान देने की आवश्यकता है। तो ये काफ़ी महत्वपूर्ण बात रखता है। अगर आपको ये बात समझ में आई, अच्छा लगता है और आप जो है आप दिल से Tripan study centre का मदद करना चाहती हो, अगर विश्वास है मदद करने का, तो जितना हो सके इस वीडियो को शेयर कीजिए। और शेयर करने के लिए कुछ नहीं करना है, यूट्यूब से लिंक को कॉपी करना है और व्हाट्सएप स्टेटस पर लगा देना है। अगर पहली बार मेरे चैनल पे आए हो, पहली बार वीडियो देख रहे हो और अगर आपको अच्छा लग रहा है तो जरना सी बात है, सोचिए नहीं, चैनल को सब्सक्राइब कीजिए दोस्तों, ज़रूरी है कि चैनल सब्सक्राइब कीजिएगा तभी जो है आपको एट्थ से लेकर एम ए तक बच्चों के लिए बहुत से कुछ यहाँ पर है। और ये सब तभी प्राप्त होगा जब आपका जो है चैनल सब्सक्राइब रहेगा, चैनल सब्सक्राइब रहेगा और आप इसको जब मर्जी तब देख सकते हो, इसका नोटिफिकेशन मिले, तो ये सब ज़रूरी होता है। और आज आधुनिक युग में आपको समझाना मैं खुद बेवकूफ़ समझता हूँ, क्योंकि मैं जानता हूँ कि आप लोग स्वयं ही समझदार हो, ठीक है। सोचिए नहीं तो सब्सक्राइब करके अपने मोबाइल में सेव कीजिए।